Hey guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो मेरी Air Canada के baggage policy के ऊपर है, जिसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना भी चुका हूँ last week, जिसमें उन्होंने दिल्ली टू Vancouver की जो direct flight है, flight number A C forty five and Delhi to Toronto की जो flight number A C forty nine, उसमें उन्होंने Economy Class में टू baggage की जगह एक baggage कर दिया। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप लिंक पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो का पर्पस क्या है, जब मैंने वो वीडियो अपलोड की तो कईयों ने मेरे को कमेंट करके पूछा कि 43 फ़्लाइट नंबर या उनकी जो और दिल्ली टू Toronto की जो फ़्लाइट है, दिल्ली टू मॉन्ट्रियल की फ़्लाइट है, उसमें भी क्या ये रूल अप्लाई हो रहा है। सो ये स्पेसिफिकली दो फ़्लाइट नंबर्स के ऊपर ही है, ए सी फोर्टी फाइव जो कि Delhi to Vancouver and A C forty nine जो कि दिल्ली टू Toronto के लिए है। अब ये स्टिल एक कंफ्यूजन है जो Air Canada ने क्लियर नहीं किया है, because uh, मैंने जब Air Canada के कस्टमर केयर पे कॉल किया and I asked for my parents booking, तो उन्होंने बताया कि जबकि वो बुकिंग लाइक मैंने फरवरी में करवाई थी for the month of May, तो उन्होंने मेरे को बोला कि दो baggage नहीं है, अब उनका एक baggage ही allowed है, आप सेकंड baggage नहीं कैरी कर सकते, डिस्पाइट आप एयरपोर्ट पे भी जाके पे करके सेकंड baggage नहीं कैरी कर सकते। सो, वो क्लियर हो गया। बट जब मैंने वो वीडियो अपलोड की तो मेरे को उस पर कईयों के कमेंट्स आए जिसमें उन्होंने मेंशन किया कि वो उन्होंने भी रिसेंटली ट्रैवल किया है टू, एक ने किया दिल्ली टू Toronto और एक ने किया Delhi to Vancouver on these same flight numbers, and they said कि एयरपोर्ट पे उनको बोर्डिंग पास के टाइम पे किसी ने कुछ नहीं पूछा and they carried two bags, two check in bags. So it's still debatable क्योंकि Air Canada को अगर हम कॉल कर रहे हैं वो हमें बोल रहे हैं कि टू बैगेजेस नहीं allowed है, एक ही baggage allowed है, बट Delhi Airport पे वहाँ पे बोर्डिंग पास के टाइम पे कईयों को ट्रैवल करने दे रहे हैं। तो इस टाइम पे स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इशू है because I know one baggage जो 23 kg है उसमें आप ज़्यादा स्टफ नहीं कैरी कर सकते। It's upon your risk, अगर आपको रिस्क लेना है आप सेकंड baggage कैरी कर लो। बिफोर एंटरिंग द एयरपोर्ट आप वहाँ पे सिक्योरिटी चेक पे बोल सकते हो कि एक baggage मे बी आपको रिटर्न करना पड़े, क्योंकि एक बार आप अंदर चले गए आपको बाहर allowed नहीं आना। तो आप वो एक रिस्क अगर आपने लेना आप ले सकते हो, बट मेक श्योर करना आपके जो सेकंड baggage हो उसमें वही सामान हो जो अगर इन केस बोर्डिंग पास के टाइम पे आपको उन्होंने रोक दिया तो वो आप पीछे छोड़ सकते हो। एंड सेम टाइम पे आप सिक्योरिटी चेक को भी बोल देना कि ये baggage मे भी हमें रिटर्न करना पड़े, एक बार हमें बोर्डिंग पास से पूछना है, तो आपको एयरपोर्ट पे वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर तो वो आपसे नहीं पूछते देन कोई इशू ही नहीं है, क्योंकि एक बार आपने Delhi Airport पे बैग सबमिट करवा दिया वो सीधा आपको Vancouver या Toronto में मिलेगा। बट अगर वहाँ पे बोर्डिंग पास के टाइम पे आपको बोलते हैं कि दो baggage नहीं आप एक baggage ही कैरी कर सकते हो, फिर आपको वो एक बैग रिटर्न करना होगा। आप अपने पेरेंट्स को या जिनके भी साथ आप आए हैं उनको बोल सकते हो थोड़ा टाइम के लिए रुक जाए जब तक आपको बोर्डिंग पास नहीं मिल जाता, क्योंकि पहला स्टेप एयरपोर्ट पे जाके यही होता है कि आपको बोर्डिंग पास कलेक्ट करना होता है और उसी टाइम आपको अपने जो चेक इन baggage है वो सबमिट करवाने होते हैं। सो इस वीडियो का पर्पस मेरा यही है क्योंकि काफ़ी मेरे को स्टूडेंट्स के कॉमेंट्स आ रहे हैं रिगार्डिंग baggage पॉलिसी के ऊपर कि कुछ भी उनको श्योरिटी नहीं मिल पा रही है और India में Air Canada के कस्टमर केयर से भी कॉन्टैक्ट नहीं हो पा रहा। तो इस टाइम पे The only option I can suggest कि आप कैरी कर लो अगर आप कर सकते हो, बट मेक श्योर एयरपोर्ट पे आप प्रॉपर uh, उनको बता के आप अपना ट्राई करना सबमिट करने की, अगर नहीं करते तो आप रिटर्न कर देना। Second I would also request कि जो भी अभी रिसेंट ट्रैवल कर चुके हैं इन द कमिंग डेज या अभी करने वाले हैं, तो जो भी आपका एक्सपीरियंस है रिगार्डिंग योर बोर्डिंग पास के टाइम पे, बैगेजेस आप कितने कैरी कर रहे हो, it's mainly for the direct flight Air Canada की दिल्ली Vancouver और दिल्ली Toronto के लिए, अगर उसमें आपका भी रिसेंट ट्रैवल हो चुका है या करने वाले हो, सो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताना, जिससे कि एटलीस्ट बाकी स्टूडेंट्स को या जो भी ट्रैवल करने लगे हैं इन कमिंग डेज और मंथ्स, उनके लिए थोड़ी सी हेल्प हो पाए कि उनको भी पता लग पाएगा कि उनको एग्जैक्टली क्या क्या कैरी करना है साथ में। And mainly make sure ArriveCan app जो कि कनाडा के लिए मैंडेटरी है, वहाँ पे आपको अपने जो फुली वैक्सीनेटेड सर्टिफिकेट्स है वो सबमिट करने हैं, आपको अपनी पासपोर्ट की कॉपी और अपनी टिकट की डिटेल्स वहाँ पे सबमिट करनी है। उसकी जो कॉन्फर्मेशन कोड होगा वो आपको साथ में कैरी करना है, क्योंकि वो कॉन्फर्मेशन कोड आपको Delhi Airport पे और Vancouver एयरपोर्ट पे दिखाना होगा कि आप फुली वैक्सीनेटेड हो। अगर तो आप फुली वैक्सीनेटेड नहीं हो, then you need to have your Rt-PCR test, जो कि आपके ट्रैवल से विद इन 72 आवर्स के बीच में टेस्ट होना चाहिए, और उसकी रिपोर्ट आपको ArriveCan App जो कि कनाडा ट्रैवल करने के लिए वो मैंडेटरी ऐप है जो आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी, उसमें आपको अराइव अपनी टेस्ट रिपोर्ट सबमिट करनी होगी, नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट या फिर फुली वैक्सीनेशन का जो आपको सर्टिफिकेट होगा जिसमें दोनों डोजेस जो कि कनाडा की अप्रूव्ड वैक्सीन है उन्हीं में से होनी चाहिए। सो प्लीज मेक श्योर आप अपने कनाडा ट्रैवल करने से पहले कनाडा की सारी जो फॉर्मेलिटीज होती है वो गो थ्रू करें। कनाडा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर सारी डिटेल दी गई है कि अगर आप कनाडा ट्रैवल कर रहे हो from this country, like suppose अगर आप इंडिया से ट्रैवल कर रहे हो तो उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है जो आपको फुलफिल करनी होगा बिफोर बोर्डिंग योर फ्लाइट, जिससे आपको Vancouver एयरपोर्ट या कनाडा में जो भी आप एयरपोर्ट पे लैंड कर रहे हो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम ना आए। बाकी कुछ भी और नए अपडेट्स आते हैं एयरलाइंस के रिगार्डिंग, फिर कनाडा ट्रैवल करने के लिए कोई नए रूल्स अप्लाई होते हैं, I keep you posted and make sure इस वीडियो को आप लाइक कर देना, share and subscribe my channel so that आप कोई भी लेटेस्ट ट्रैवल अपडेट मिस ना कर दें। And thank you for watching this video. Stay healthy, travel safe.